हेलो एवरिवन आज हम एक ऐसे टॉपिक को देखेंगे जो फिजियोलोजी के अलावा पैथोलोजी और सर्जेरी में भी काफी हल्पफुल रहता है सो इस वीडियो को अन तक देखें एक क्वेशन है आप लोगों के लिए कमेंट्स में आंसर करिएगा और यदि अभी तक सब्स्राइब ना किया हो तो कर दो तो ठीक है तो शुरू करते हैं शौक के उपर इजी वे में समझेंगे शौक होता क्या है सो बेसिकली सर्कुलेटरी शौक को यदि हम देखें तो इतना बड़ा सा फ्लोचार्ट है there are many types and there are many concepts involved सो इसे आसान करके समझते हैं सो बेसिकली सर्कुलेटरी शौक यदि हम देखें तो डेफिनेशन हमें पता है कि जब भी body tissues में oxygen की supply sufficient नहीं होती है nutrient sufficient नहीं पहुच पाते हैं क्योंकि blood flow में कहीं न कहीं कमी आ चुकी है so that leads to circulatory shock now circulatory shock दो टाइप से हो सकता है basically अगर blood flow कम हो रहा है तो यहां तो heart pump नहीं कर रहा है तो cardiac output कम हो गई है but sometimes cardiac output normal है sub-normal है पर हो सकता है body की demand ज़्यादा हो so cardiac output अगर कम हो रही है तो उसके दो हमें possible main reasons लिखते है cardiac abnormalities यह cardiogenic shock कहलाता है और ऐसे कुछ factor जिनके कारण venus return कम हो जाता है जैसे कि जिसका सबसे prominent है कि blood volume कम हो जाना फिर जो diminished cardiac output है उसमें क्या होगा कि metabolic rate body का बहुत ज़ादा है तो cardiac output फुल्फिल ने कर पा रहा है और tissue perfusion patterns थोड़े abnormally deviate हो चुके है so इन सब का end result क्या होगा ultimately tissue deteriorate होगा और organs जो हैं खराब होते जाएंगे आगे चलके so अब हम सबसे पहले cardogenic shock तो हम अलग से CVS unit में देखेंगे हम इसमें hypo volumic shock पे focus करेंगे जो की factor that decrease venus return में आता है so इस flow chart को अब आप समझेंगे तो आपको काफी simplified लगेगा अब हम बात करते हैं हमें body good position में है इतना blood loss नहीं हुआ है और जो compensatory mechanisms है वो काफी sufficient है फिर second progressive stage है इसमें धीरे धीरे condition version हो रही है और यदि time पे therapy नहीं दी तो शायद irreversible stage हो जाए जिसमें ultimately person की life भी जा सकती है so इन stages of shock को समझने के लिए हम एक बहुत अच्छा example लेते है hypovolumic shock का hypovolumic shock को हम detail में समझेंगे और फिर आगे आने वाले वीडियो में जो दूसरे shocks है septic shock etc. वो सब तब देखेंगे so hypovolumic shock में जो hypovolum या मतलब blood volume कम होना so blood volume आप खुच सोचिए कब खम हो सकता है hemorrhage के टाइम पे this is the most common cause of hypovolumic shock साथ ही साथ कहीं बार plasma loss हो सकता है जिसके ये तीन रीजन है intestine obstruction, severe burn और dehydration और trauma के कारण so अभी हम detail में hemorrhagic shock को पढ़ेंगे और इसे अच्छे से समझेंगे so अब बात करते हैं hemorrhagic shock के ऊपर so hemorrhagic shock में basically आपको पता होगा कि यदि हम blood donate करते हैं तो हमारा blood loss हुआ तो क्या उससे हम shock में आ जाते हैं नहीं, because एक golden key rule होता है कि 10% जब भी body का volume अगर blood volume loss भी होता है so जो compensatory mechanisms हैं वो सब overlay कर लेते हैं so इतना effect नहीं आता है on arterial pressure और cardiac output but जैसे कि 40-45% of the blood volume loss होने लगता है तो फिर हम देखते हैं कि irreversible shock approach हो सकता है so क्या reason है जिसके कारण 40-45% आज body volume हम एक प्रकार से loss में भी person जिन्दा रह सकता है उसका importance है by sympathetic reflex compensations अगर sympathetic reflex compensation नहीं होते तो यदि किसी व्यक्ति का 15-20% भी अगर blood volume lose हो जाता है तो उसकी death हो सकती थी तो sympathetic reflex compensation ने कहीं न कहीं यह limit double कर दी है और क्या sympathetic mechanisms है? arterial का constriction, veins का constriction और heart की activity बढ़ना so यह काफी basics हैं यह आपको help करेंगे so अब हम जैसे कि हमने बात करी थी हम 3 stage with respect to hypovolumic shock पढ़ेंगे, so सबसे पहली stage देखते हैं non-progressive shock non-progressive हमें पता है कि compensated है body के mechanisms काफी सही काम कर रहे हैं so उसके examples हैं और यह आपको बहुत अच्छे से पता हूंगे I am definitely sure baroreceptor reflex CNS ischemic response यह चीज़ क्या है reverse stress relaxation of the circulatory system reverse stress relaxation का मतलब है कि जहां पे भी diminished blood volume है so उसके around में blood vessels contract करेंगी ताकि जितना भी blood volume जो available है वो ज़्यादा से ज़्यादा circulation को fill कर पाए so the next is increased secretion of renin, vasopressin and epinephrine and norepinephrine यह तीनों का आपको पता है कि यह peripheral arterial का constriction कराएंगे जिसके कारण body में fluid loss बच सकता है so यह basically compensated phase के हमारे mechanisms थे और आप इससे भी समझ सकते हैं कि किस प्रकार से यह compensation चलेगा काफी complex slow chart है बट आपको ultimately जो factors बोले वो याद रखने हैं और फिर आप उस पर पूरी cycle बता सकते हैं रहने नंजियो टेंसन सिस्टम की और हर सिस्टम की so अब हम आगे चलते हैं कि कब यह condition progressive shock में जा सकती है so जैसे कि हमें पता है कि एक point तक जैसे 10% तब तक body compensate करती है पर जैसे एक critical threshold से थोड़ा सा भी पार होने लगता है so basically situation खराब होने लगती है तो ऐसा क्या होता है कि situation इतनी खराब हो जाती है और उसका reason है कि एक vicious cycle of cardiovascular deterioration activate हो जाती है इसका मतलब आप ऐसा समझ दीजिए कि कई ऐसे positive feedbacks हैं जो कहलाते तो positive feedback हैं पर काम negative कर रहे हैं body पे वो basically further organ को damage कर रहे है so हम देखते हैं वो feedback क्या है पहले इस low chart में इनको हलका सा देख लेते हैं फिर मैं आपको इनका point up करके बताऊंगा so basically आपको अब देखते हैं कि positive feedback होते क्या है so हम समझते हैं positive feedback सबसे पहला cardiac depression basically जब भी nutrients कम होने लग गए blood flow कम होने लग गया heart में so cardiac tissue जो है उसकी muscles weak हो जाएंगी और ultimately cardiac output और कम हो जाएगा और shock progress होता चलेगा vasomotor failure क्या होता है vasomotor failure basically in the initial stages of shock we know that compensated mechanisms activate the sympathetic system and this leads to fulfillment of the body requirements but after some time what happens that as the situation worsens there occurs inactivation of the vasomotor center in the brain और inactivation क्यों होता है brain में क्योंकि basically vasomotor center को भी blood नहीं मिल पाता so इसके कारण vasomotor failure हो जाता है अब बात करते हैं कि blockage of very small vessels so आपको पता होना चाहिए कि भले body में blood circulation कम हो रहा हो पर metabolism कहीं ना कहीं normal रहता है और इसके कारण से carbonic acid, lactic acid और ultimately ये सब चीज़े बढ़ जाती है और ये सब चीज़ों में कई बार देखा गया है कि इन factors के कारण या तो locally blood clot हो सकता है या तो फिर RBC या blood की viscosity बढ़ जाती है जिसके कारण stagnant flow हो जाता है जिसको हम sludge blood कहते हैं हमें बहुत अच्छे से पता है capillary permeability बढ़ जाती है कई बार इशके में tissue toxins release करते हैं आप पढ़ेंगे inflammation के बारे में हम बताएंगे आपको so inflammation में भी कई बार ऐसे toxins release हो जाते हैं साथ ही साथ जो एक बहुत important septic shock हम पढ़ेंगे आगे उसमें हम देखेंगे endotoxin का mechanism endotoxin particularly cardiac depression cause करता है और ये सब generalized cellular deterioration को lead करेगा जिसमें liver, heart, lungs सब damage होना शुरू हो जाएंगे ultimately tissue necrosis हो जाएगा और शायद आपने shock lung syndrome नाम का एक चीज सुनी होगी तो वो tissue necrosis के कारण होती है और ultimately हमें पता है कि body को oxygen कहीं न कहीं कम मिल रही है तो anaerobic glycolysis favor होगा तो acidosis भी पाया जाएगा lactic acid भी पाया जाएगा अब आप इस slow chart को पढ़ेंगे आप बिलकुल easily समझ पाएंगे किस प्रकार से body में cells damage हो रहे हैं अब ultimately हम irreversible shock पे आ जाते हैं irreversible shock में आप therapy दीजिए तो भी एक समय पे हो सकता है cardiac output शायद थोड़ी better हो जाए पर ultimately वह cardiac output फिर गिर जाएगी और therapy देने के साथ साथ असर कम होता जाएगा So irreversible shock is a dangerous situation और इसका main mechanism यह है कि जो cell में high energy phosphate reserves होते हैं वो पूरी तरीखे से खतम होना शुरू हो जाते है So we hope कि इस वीडियो ने आपको shock को एक revise करने में काफी help की होगी और अब आप कोई भी standard book पढ़ लीजिए So आप देखेंगे कि आप उसे 5 minute में पूरा sum up कर सकते हैं So अब हम बात करते हैं आज की assessment question की Easy सा question है बता जीजे comments में और हमारे वीडियो को जरूर जरूर Share करें जितना जादा हो सकें Subscribe करें, bell icon दबाएं और like करना ना भूले इस बार हम एम कर रहे हैं 250 likes की Thank you, thank you so much